क्वंक्स्यून की स्टोरी। यीमो यीमो क्वंक्स्यून के ऊपर यीमो लेटा हुआ होता है। क्वंक्स्यून बोलता है अभी हमें शादी के बारे में डिस्कस करना चाहिए। यीमो बोलता है तुम गिव अप नहीं करोगे। क्विन उसके गले में हाथ डाल के बोलता है तुम मेरी जगह रह के सोचो, मुझे आंसर चाहिए यीमो। यीमो बोलता है हमें जल्दी नहीं करनी चाहिए, तुम और मैं दोनों ये जानते हैं कि ये मैरिज सब रुइन कर देगी। क्विन कहता है तुम कैसे जानते हो ये? क्वीन को खांसी आती है और उसके मुंह से ब्लड आने लगता है। यीमो कहता है रिलैक्स, डीप ब्रेथ लो, मैं कहीं नहीं जा रहा। क्विन बोलता है मुझे नहीं पता इस शरीर के साथ मैं कितना खींच पाऊंगा। फ्लैशबैक क्विन का मेरा एनकाउंटर यीमो के साथ तब हुआ था जब एक एक्सीडेंट हुआ था। दो सर्वेंट चिल्लाते हुए जा रही होती है, यंग मास्टर को स्नैक ने काट लिया है। घर के सभी लोग इकट्ठा हो जाते हैं। बूढ़ी औरत बोलती है तुमने इसके जख्म को ठीक किया, लेडी शीन की दवाई काफ़ी काम करती है और ये खिला दी गई है पर असर नहीं हुआ कुछ। क्विन के फादर पूछते हैं क्या तुमने देखा कौन सा स्नैक था? सर्वेंट बताती है कि वो स्नैक ब्लैक और बड़ा था, उसका बेली गोल्डन था, उसने मास्टर के राइट हैंड पर काटा है। फादर क्वीन के हाथ को देखता है और बोलता है कि मेरा बेटा कितना दयानी है, पहले उसकी आवाज़ चली गई जब वो सिर्फ आठ साल का था और अब ये सब वो अपने आप को इसका जिम्मेदार समझता है। क्विन बोलता है फादर अपने आप को ब्लेम मत करो, स्नेक सन में धूप कहा रहा था और मेरे हाथ से चाय का कप उस पर गिर गया था, तभी उसने मुझे काटा, तो ये मेरी गलती थी। तभी ईमो कहता है तो तुम जानते हो कि तुम्हारी गलती थी। क्विन पूछता है तुम कौन हो? यीमो कहता है मैं वही स्नैक हूँ जिस पर तुमने चाय बिना वजह गिराई थी। यीमो बिस्तर पर बैठा होता है। क्वीन सोचता है शायद उसे चीजें दिख रही है, फिर भी वो पूछता है क्या तुम्हें चोट आए और सॉरी बोलता है। यीमो क्वीन के गाल पर हाथ फेरता है, बोलता है मैं ठीक हूँ पर तुम मेरे द्वारा कटे गए हो, तुम लंबा नहीं जियोगे। क्वीन बोलता है ये शायद मेरा फेट है। यीमो कहता है ऐसा ज़रूरी नहीं है, कई तरीके हैं कि तुम्हें ठीक किया जा सकता है, क्या तुम रेडी हो? मुझे एक इंसान की ज़रूरत है जो मुझे ट्रायल में हेल्प करे, तो क्या तुम हेल्प करोगे? क्वीन कहता है मैं तो सिर्फ एक आम इंसान हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ? यीमो कहता है अपने आप को अंडरएस्टिमेट मत करो, डील कर लो। वन वीक लेटर क्वीन के पिता सबको खाने पर बुलाते हैं और सभी को थैंक यू बोलते हैं, यदि आप लोग नहीं होते तो शायद मेरा बेटा नहीं बचता। तभी एक इंसान पूछता है यंग मास्टर कहाँ है? क्वीन के पिता बोलते हैं वो अपने रूम में है, अभी भी पूरी तरह ठीक नहीं हुआ है। तभी एक लड़की बोलती है कि वो क्वीन से मिलाना चाहती है। क्वीन की माँ बोलती है ठीक है, जल्दी मिल लेना, उसे रेस्ट की ज़रूरत है। लड़की औक कहती है। दूसरी तरफ लोग बात करते हैं क्वीन एक टैलेंटेड लड़का है, यदि बचपन का हादसा नहीं हुआ होता तो आज वो कुछ और ही होता। तभी वो लड़की मन में सोचती है कि अभी तक नहीं पता कि यंग मास्टर उस दिन लेक में क्यों गए थे। क्विन अपने कमरे में बैठ के बच्चों की बुक सेरपेंट को रिस्टोर कर रहा होता है। तभी वो लड़की आ पहुंचती है, पूछती है तुम कैसे हो? क्विन बोलता है आंटी। वो पेपर पर लिखता है कि वो ठीक है और आंटी को दिखता है, आंटी सही है करके सर हिलती है। आंटी पूछती है कि क्या तुम इस बार मेरे साथ घर आना चाहोगे?
बड़े बेटे होने के नाते तुम फैमिली बिजनेस आज नहीं तो कल संभालोगे। क्विन कहता है अभी वक्त नहीं हुआ है और मैं यहाँ ठीक हूँ, जैसी तुम्हारी इच्छा। क्या तुम्हें कोई लड़की पसंद है? अक्सर तुम्हारे माता पिता को चिंता लगी रहती है। क्विन कहता है कि वो समझता है ये सब पर यंगर ब्रदर ये बिजनेस संभाल लेगा। ये सुन के आंटी खुश हो जाती है और कहती है लेट हो रहा है, मुझे जाना चाहिए। उनके जाने के बाद क्विन सोचता है कि ये आंटी अभी भी मुझे टेस्ट करती है कि कहीं मैं फैमिली बिजनेस ना ले लूँ। तभी उसे लगता है यीमो आ गया है। वो पूछता है कि क्या तुम हो? यीमो बोलता है हाँ। क्विन के पास सिर्फ यीमो ही है बात करने के लिए और कोई नहीं है। वो एक अच्छा सरपंच है पर वो इनविजिबल है। क्विन कहता है मैंने कई कहानी पढ़ी है, कई लोग इवल होते हैं। यीमो उसे गोद में उठता है। क्विन सोचता है कैसे कैसे लोग होते हैं, मानो ये बात यीमो उसकी मन की जान जाता है। वो बोलता है आई टू आई वाला रिवेंज होना चाहिए, कभी गलत के आगे झुको मत, और क्वीन को बिस्तर पर रखता है। क्वीन पूछता है कि उसे क्या लगता है कि वो कैसा इंसान है। यीमो बोलता है कि वो अच्छा है, उसने उसे हेल्प करने को भी कहा। क्विन बोलता है मैं सिंपल इंसान हूँ पर तुम गुड हो या इवल। यीमो बताता है कि ये डिपेंड करता है, साथ ही उसे एक बुक भी देता है। दोनों मिलकर रीड करते हैं। क्विन मन में सोचता है उसके पास कोई है जिस पे वो सिर रख के आराम कर सकता है। तभी क्विन पूछता है मुझे क्यों उठाया तुमने? यीमो बोलता है क्योंकि मैं चाहता था। क्विन बैड सेरपेंट।